Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है मास्टर डिग्री वाले बच्चे सेम थर्ड आप लोग का topic S eleven foriegncurrency conversion का बात करेंगे लेक्चर नंबर टू। एग्जाम में बैठने से पहले काफ़ी हेल्प हो जाए उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जाना है। टाइम आपके पास बहुत ही लिमिटेड है, तो कम नंबर ऑफ सम्स प्रैक्टिस करो और फिफ्टीन मार्क्स अपना सिक्योर करो। इस टॉपिक से बात करेंगे। पहले तो इस टॉपिक में बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें, इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या निकल के आते हैं, क्या क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। पहले तो आपको ध्यान रखना रेट का। जब आप कन्वर्ट करोगे, आपको डॉलर में दिया रहेगा, मीन्स दिया गया रहेगा, यूरो में दिया गया रहेगा, कन्वर्ट करना है उसको रुपीज़ में कन्वर्ट करना। और भी समझे रुपीज़ वाले डॉलर में भी है, बट आप समझो कि अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ गया, और बेसिकली यही आता है, ये डॉलर वाला ही आता है कि आपको कन्वर्ट करने रुपीज़ में आएगा। तो उस टाइम पे हमारे पास तीन रेट होते हैं। पहला तो हमारा आता है opening rate, opening rate, second आता है क्लोजिंग। ये तो बेसिकली हर सब में आपको देखने मिलेगा कि ये दो रेट हमेशा दिए होते हैं। और नेक्स्ट आता है हमारा एवरेज रेट। मुझे लगता है कि सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई एवरेज बच्चा है और ये कॉन्सेप्ट अगर उनको क्लियर समझ में आ जाता है तो उनका foriegncurrency conversion मतलब इस टॉपिक का काफ़ी ईजी फिफ्टीन मार्क्स स्कोर कर ले जाएंगे। ओपनिंग रेट मतलब ओपनिंग रेट किस पे जाता है जरा ध्यान रखना, ये जाएगा ओपनिंग स्टॉक पे। ओपनिंग स्टॉक कहीं भी दिखा तो समझ आना वहाँ पे ओपनिंग रेट लगने वाला है। और क्लोजिंग रेट कहाँ पे, जितने भी हमारे बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट की जब मैं बात करता हूँ तो इसमें हमारा लायबिलिटी कंप्लीट आ जाएगा और असेट्स कंप्लीट आ जाता है। क्लियर है? बट कुछ एक्सेप्शन है, एक्सेप्शनल केस है। मतलब जब मैं लायबिलिटी वर्ड यूज करता हूं तो भाई मैं बोलूंगा यहाँ पे except of, except of, except of head office account, क्योंकि हेड ऑफिस अकाउंट जो हमारा होता है, सब इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं मेंशन कर दे रहा हूँ पहले ही, अगर कल की क्लास आप देख के आए हो तो। हेड ऑफिस अकाउंट हमेशा अपने को गिवन पार्ट में होता है। क्लियर है कि नहीं? लायबिलिटी वाली हर एक चीज़ें हमेशा किस पे जाएंगी? क्लोजिंग रेट। एक को छोड़ देना, कौन सा? हेड ऑफिस अकाउंट हमेशा क्वेश्चन में गिवन पार्ट होगा, इसमें कोई सोचना ही नहीं, ये तो हमेशा दिया होगा। और जब असेट की बात करते हैं, असेट में अगर कोई मेंशन कर दिए, मतलब स्पेशल नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन में मेंशन है, तो आपको उस पे उसी रेट पे लेके जाना है, बाकी रिमेनिंग जो चीज़ें बच गई वो क्लोजिंग रेट पे जाएगा। इसका मतलब है सर कि अगर एडिशनल इंफॉर्मेशन में मेंशन है, समझने के लिए लिख दे रहा हूँ, एडिशनल इंफॉर्मेशन में अगर वो चीज़ मेंशन की गई है, अगर वो चीज़ मेंशन की गई है तो उसी रेट पे हो जाएगी, जो मेंशन की हुई रेट है उसी पे जाएगी।
एवरेज रेट किस पे जाएगा, जितने भी हमारे पीएनएल वाले, जितने भी हमारे ट्रेडिंग वाले चीज़ें हैं सब पे जाएगा एवरेज। बट ट्रेडिंग में भी एक वर्ड आता है हमारा, कौन सा, गुड्स वाला, कौन सा, इसमें भी एक छोड़ना है, गुड्स वाला जो आता है ना अपना, वो छोड़ देना। बाकी ये रेट का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो टॉपिक आपके लिए काफ़ी सिंपल निकल के आ जाता है। क्लियर है I think, देख लो एक बार, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपका यही है। और क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन कुछ इस फॉर्म में दिखेगा। इस क्वेश्चन की बात करेंगे, 2011 में पूछा था, 10 में पूछा है, 9 में पूछा है, 5 में पूछा है, मतलब आप समझ सकते हो सिमिलर कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपको देखने मिल सकते हैं। क्वेश्चन ये दे के रखा है, पर्टिकुलर दिया है, डेबिट क्रेडिट डॉलर में दिया है अपने को। और एडिशनल इन्फॉर्मेशन की जब मैं बात करता हूँ, branch account in head office show a debit balance of two lakh fourteen five hundred and goods sent to branch account दे के रखा है। डेप्रिशिएट फर्नीचर याद रखना, stock at branch closing stock दे के रखा है, लास्ट में उसकी पोस्टिंग करेंगे वहां पे। फर्नीचर वॉच परचेज, फर्नीचर का देखो दे के रखा जब वन डॉलर ट्वेंटी का था, इसका मतलब मैंने अभी, अभी जस्ट आपको बताया था असेट वाले में अगर कोई असेट नीचे मेंशन है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन में मेंशन है, तो वो रेट पे जाएगा, ना कि क्लोजिंग रेट पे जाएगा। ये चीज़ मैंने आपको मेंशन किया था। और ये चीज़ भी बताया था ब्रांच अकाउंट जो हेड ऑफिस दिया रहता है उसका बैलेंस अपने को दिया रहेगा और गुड्स वाले का बैलेंस अपने को हमेशा दिया रहेगा। और एक्सचेंज रेट की जब बात करते हैं, ध्यान रखना यहाँ पे वन फोर ट्वेंटी एट है, क्लोजिंग थर्टी है, तो एवरेज ट्वेंटी नाइन होगा क्योंकि दोनों का मिडल होता है, वैसे भी दिया भी है। You are required to prepare trial balance, सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ट्रायल बैलेंस के लिए मैंने आपको बताया कि सबसे पहला काम हमारा ये आता है ना कि क्वेश्चन आप कॉपी कर लो, क्वेश्चन आप कॉपी करो, क्लियर है कि नहीं। तो चलिए क्वेश्चन पहले स्टार्ट करना, कॉपी करते हैं। हेड ऑफिस अकाउंट लिखना स्टार्ट करेंगे। चलिए पहले इतने का मैं अमाउंट लिख लूँ, उसके बाद नीचे शिफ्ट करेंगे। हेड ऑफिस अकाउंट क्रेडिट, आपको क्रेडिट बैलेंस में लिखना है, ये चीज़ ध्यान रखना। क्लियर है, यहां तक हमने कंप्लीट कॉन्सेप्ट कर लिया आपका, जितना भी क्वेश्चन था वो कॉपी पेस्ट कर लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है रेट, जो कि कॉन्सेप्ट मैं आपको पहले करा चुका हूं, तो याद कर लो। रेट क्या था, ओपनिंग 28 है, एवरेज 29 है एंड आपका क्लोजिंग 30 है। तो क्वेश्चन आप साइड में कर सकते हो, क्वेश्चन आप साइड में कर दो इसको।
क्लियर, क्वेश्चन साइड हो गया। चलिए रेट क्या था, रेट याद रख लो आप। सबसे पहले हेड ऑफिस, ये अपने को ध्यान रखना, ये हमेशा दिया होता है, आपको बताया गया दो चीज़ें हमेशा दी होती है, एक ये, सेकंड अपना गुड्स वाला कॉन्सेप्ट दिया होता है। दो गिवन पार्ट आप लिख लो, दो हमेशा चीज़ गिवन में रहता है। क्लियर, चलिए स्टार्ट करते हैं। सेल्स किस पे जाएगा, क्लोजिंग पे जाएगा। और मैं क्लोजिंग के रेट क्वेश्चन में सामने रख रहा हूँ, क्लोजिंग का जो रेट था वो था थर्टी, क्लोजिंग का जो रेट है वो है थर्टी, तो थर्टी लिख दिया। ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग पे जाएगा, ओपनिंग कितना था, ट्वेंटी एट था। क्लियर है कि नहीं। फर्नीचर किस पे जाएगा, फर्नीचर क्लियर मेंशन किया था तो उस डे पे I think शायद ट्वेंटी था ना, ट्वेंटी था, वन डॉलर ट्वेंटी है, वन डॉलर ट्वेंटी है। तो चलिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं उसको मेंशन कर दे रहा हूँ, क्या क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एक तो ये याद रखना, सेकंड इस इंपॉर्टेंट की बात हो रही है, नेक्स्ट ये I am P. तीन चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है। नेक्स्ट बात करेंगे कैश इन बॉक्स, बोले तो असेट का पार्ट है, किस पे जाएगा, क्लोजिंग वाले पार्ट पे जाएगा। और क्लोजिंग के जब मैं रेट की बात करूंगा, कितना दिया था क्लोजिंग का रेट आपका कितना है, क्लोजिंग, क्लोजिंग रेट थर्टी है, क्लोजिंग थर्टी है, इसका मतलब ये रेट मैंने गलत लिख दिया है। Opening stock twenty eight, sales average आपका गलत लिखा है, ये मैंने आपका ट्वेंटी नाइन है, ये रेट क्या है, ट्वेंटी नाइन है, ठीक है। नेक्स्ट बैंक बैलेंस असेट है, किस पे जाएगा, क्लोजिंग रेट, क्लोजिंग रेट कितना है, थर्टी है। नेक्स्ट सैलरी पीएनएल का पार्ट है, एवरेज पे जाएगा और एवरेज हमारा ट्वेंटी नाइन है। रेंट पीएनएल का पार्ट है, किस पे जाने वाला है, ट्वेंटी नाइन एवरेज पे जाएगा। इंश्योरेंस पीएनएल का पार्ट है, किस पे जाने वाला है, ट्वेंटी नाइन पे जाने वाला है। आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी किस पे जाने वाला है, क्लोजिंग पे जाएगा और क्लोजिंग रेट क्या था हमारा, थर्टी। लास्ट हमारा सन्ड्री डेटर्स, ये रेट रहेगा थर्टी। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपका यही है, ये तो क्वेश्चन हमने कॉपी किया, सबसे इंपॉर्टेंट आपका रेट है। ये मैं बोलता हूँ अगर जिन बच्चे ने रेट अगर निकाल लिया, रेट्स का कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आगे की कहानी उनके लिए काफ़ी आसान बनती है, क्योंकि आगे मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट है। कैलसी लेके बैठ जाओ, मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करो। अब लाइन जरा पढ़ लेते हैं, पहले दो तीन चीज़ें जो हमारी थी ना उसको क्लियर करते हैं। दो से तीन चीज़ें जो हमारे लिए निकल के आती है ना उसको पहले क्लियर कर लो, फिर बाद में बात करेंगे। जैसे ये क्वेश्चन दिया था the branch account in the head office, ये दे के रखता हमेशा गिवन पार्ट में होता है, इसके लिए इसको आप इंपॉर्टेंट हाईलाइट कर लो, भाई ये इंपॉर्टेंट है और ये दिया ही रहता है। कितना दे के रखा है, two fourteen five hundred. Head office account ये हमेशा दे के रखेगा टू लाख, क्रेडिट है ध्यान रखना, इसलिए क्रेडिट में लिखेंगे इसको। कितना हो गया आपका, क्लियर है। And goods sent to branch ये कितना दे के रखा है, thirteen twelve five hundred. Goods sent to branch ये आपका डेबिट बैलेंस थर्टीन लाख कितना दे के रखा है, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये इंपॉर्टेंट चीज था इसलिए इसको रख लिया। दो चीजें ध्यान रखना, ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट में याद रखना कि आपका डेप्रिसिएशन दे के रखा है टेन परसेंट और क्लोजिंग स्टॉक की एंट्री याद रखना, बाकी सब काम हमारे हो गए हैं। क्लियर है, चलिए इसको आप अब साइड कर सकते हो।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में से ये था, ये हमने कॉन्सेप्ट अपना क्लियर कर लिया। अब सिर्फ मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट आपका चलेगा। Sixty one thousand multiply twenty nine कर देंगे कैलसी पे तो कितना आ जाएगा आपका, कितना आ जाएगा आपका सेवनटीन लाख सिक्सटी नाइन, कितना आ रहा है seventeen sixty nine. I think किसी को डाउट नहीं है। नेक्स्ट ये डिटेल था, eight five double zero multiply twenty eight कर दो, कितना आएगा two lakh thirty eight thousand. कैलसी लेके आप लोग बैठा कर, बैठो और साथ में प्रैक्टिस करते हुए चलो। चलो नाइन थाउजेंड मल्टीप्लाई ट्वेंटी कर दो, कितना आ जाएगा वन लाख एटी आना चाहिए, वन एटी आ जाएगा। देखो मैं वीडियो शॉर्ट करने के लिए कैलसी से देख के लिख ले रहा हूँ, मतलब जो है कैलसी करके मैंने पहले से मल्टीप्लाई करके रखा वहाँ से देख के लिख रहा हूँ। टू फिफ्टी मल्टीप्लाई थर्टी कर दूंगा, कितना आ जाएगा टू फिफ्टी मल्टीप्लाई थर्टी किया सेवन फाइव डबल जीरो हो जाएगा। क्लियर है। Next one two five zero multiply thirty कर दिया, कितना आ जाएगा thirty seven five hundred, thirty seven five hundred. Next multiply two eight double zero multiply twenty nine किया तो eighty one two hundred, eighty one two hundred. Next multiply twelve hundred multiply twenty nine कर दिया तो कितना है thirty four eight hundred, thirty four eight hundred. Next one fifty multiply twenty nine कर देंगे four three five zero, four three five zero. Next eight hundred multiply thirty किया तो ये आ रहा है आपका twenty four thousand, twenty four thousand. Last आपका sundry debtors three one five zero multiply thirty किया तो आएगा नाइन्टी फोर फाइव हंड्रेड। क्लियर है। अब टैली करना है, टैली का टैली आप लोग कर ही सकते हो ना, पहले तो क्वेश्चन देख लो एक बार प्रॉपर, नोट कर लो। अब टैली करने की जब बात करेंगे तो चलिए टैली स्टार्ट करते हैं। टैली में देख के ही लिखूंगा क्योंकि लेंथ वीडियो की बढ़ानी नहीं है। जो टोटल आ रहा है वो ध्यान रखना है, डेबिट साइड ज़्यादा आ रहा है, डेबिट साइड टोटल आ रहा है, डेबिट साइड का जो टोटल है भाई twenty lakh seven thousand five hundred, यहाँ पे भी सेम आएगा। जो डिफरेंस आएगा मतलब जो क्रेडिट साइड में कम आ रहा है अमाउंट वो है seventeen thousand one fifty. Tally तो कर ही लोगे ना आप लोग भाई, डेबिट का टोटल क्रेडिट का टोटल, जो डिफरेंस कम आया वो वहां पे लिख दिया। डिफरेंस आ रहा है सेवनटीन वन फिफ्टी आ रहा है, तो आपको लाइन यहाँ पे लिखना है डिफरेंस इन एक्सचेंज। क्या है ये, डिफरेंस इन एक्सचेंज। क्लियर है। और इतने पे आपका ये सम जो है यहाँ पे टैली दिख रहा है। क्लियर। अब ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो आगे का सम हमारे लिए काफ़ी आसान बनने वाला है। क्लियर है, I think clear होगा।
चलिए स्टार्ट करेंगे फिर से स्टार्टिंग से। पहले इंपॉर्टेंट डिफरेंस इन एक्सचेंज कहाँ जाएगा, जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके लिए नया है उसी पे बात करेंगे। डिफरेंस इन एक्सचेंज सबसे इंपॉर्टेंट है, ये जाता है पीएनएल साइड में। डेबिट में कम रहेगा तो डेबिट में लिखना है, क्रेडिट में कम रहेगा क्रेडिट में लिखो। कहाँ पे अमाउंट दिख रहा है क्रेडिट में, इसकी पोस्टिंग तुरंत आप कर दो। Difference in exchange seventeen one fifty, seventeen one fifty, seventeen one fifty by difference in exchange. Clear है? ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट में से एक है, वो क्लियर कर लिया। सेकंड मैंने और क्या बताया था, जो आपको डाउट हो सकता है उन चीज़ों पे बात करेंगे, कौन सा डाउट हो सकता है। ये दो चीज़ें, पहला तो हेड ऑफिस अकाउंट सर कहाँ पे आ सकता है, हेड ऑफिस अकाउंट याद रखना, याद रख लो भाई क्योंकि आपका एग्जाम है तो एग्जाम में याद रखना चाहिए। हेड ऑफिस अकाउंट लाइबिलिटी में क्रेडिट है, वैसे भी याद रख लेना, क्रेडिट का मतलब होता है लाइबिलिटी साइड समझ लेना। Head office account, head office account amount inner में लिखना क्योंकि नेट प्रॉफिट हमारा ऐड होता है आके। तो अमाउंट कितना दिया था अपना, two fourteen five hundred, two fourteen five hundred कितना अमाउंट है, two lakh fourteen five hundred. एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो गया। और नेक्स्ट और कौन सा बच रहा है हमारा, अब तो लाइन से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Goods from head office trading के डेबिट में जाता है, ये भी चीज़ याद रखना, बट स्टार्टिंग से अब करते हैं। सेल्स कहाँ जाएगा, सेल्स हमारा जाएगा क्रेडिट, तो यहाँ लिखा भाई सेल्स क्रेडिट, अमाउंट देख के लिखो जरा कितना था, सेवनटीन सिक्सटी नाइन, कितना है सेवनटीन सिक्सटी नाइन। नेक्स्ट क्या था, नेक्स्ट अगर बात करूँ क्या दिया गया है, गुड्स फ्रॉम हेड ऑफिस, ये मैंने कहाँ पे बताया था, ट्रेडिंग के डेबिट में ही जाता है। गुड्स फ्रॉम हेड ऑफिस, पहला तो यहाँ हमारा ओपनिंग स्टॉक रहेगा, ओपनिंग स्टॉक, नेक्स्ट रहेगा उसके जस्ट बाद to goods from head office, क्या रहेगा, goods from head office account. Amount देख के लिख दो आप। हेड ऑफिस कितना था, thirteen twelve five hundred, thirteen twelve five hundred. Opening stock की जब बात करते हैं, ओपनिंग स्टॉक कितना दिया था, उसके जस्ट बाद दिया है टू थर्टी एट दिया है, लिख दीजिए आप टू थर्टी एट, क्लियर है। नेक्स्ट आगे बात करेंगे, फर्नीचर कहाँ पे जाएगा, असेट में। फर्नीचर असेट याद रखना है, अमाउंट याद रख लो कितना है, वन एटी। फर्नीचर कहाँ जाएगा, असेट, फर्नीचर हमारा इधर आएगा वन एटी। और इस पर याद रखो डेप्री भी दिया था, तो डेप्री हमारा क्या होता है, माइनस डेप्री, वो भी कितना, टेन परसेंट है। टेन परसेंट बोले तो एक ज़ीरो कम कर दो, एटीन थाउजेंड, और जो अमाउंट है आउटर में कर दो, कितना आ जाएगा, वन सिक्सटी टू। क्लियर है। और डेप्री का सेकेंड इफेक्ट हमारा कहाँ पे जाता है, पीएनएल वाले पार्ट में, तो प्रॉफिट एंड लॉस में आ जाओ, to depre on furniture, depreciation on furniture कितना है, एटीन थाउजेंड। क्लियर है कि नहीं? I think clear होगा। इसके बाद वाले पार्ट में चलते क्या हो गया, फर्नीचर हमारा हो गया, cash in box bank balance दोनों करेंगे। Cash in box bank balance हमारा कहाँ पे आएगा, एसेट में, कैश इन बॉक्स, उसके बाद बैंक बैलेंस, दोनों असेट है। अमाउंट आप देख के लिखो, टोटल कितना था cash, seven five thirty seven five, seven thousand five thirty seven five, seven five और thirty seven five hundred. Clear है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे आगे। कैश हो गया, बैंक हो गया, सैलरी रेंट इंश्योरेंस तीन अपना पहले लिख दो। सैलरी कहाँ पे आएगा, पीएनएल का पार्ट है, to salaries, to rent, to insurance. PNL में पोस्टिंग तो इतना पता है हर एक बच्चे को। चलिए बात करेंगे अमाउंट की, इसकी सैलरी कितना है, eighty one two hundred thirty four eight hundred, eighty one two, eighty one two hundred, eighty one two hundred और thirty four eight hundred, thirty four eight hundred. Next amount कितना है और कितना था last, four three five zero, four three five zero. और क्या डिटेल्स हैं अभी हमारे पास, और कौन सी डिटेल बची हुई है? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, सन्ड्री डेटर्स, दोनों पता होना चाहिए कहाँ पे। आउटस्टैंडिंग हमारा लाइबिलिटी और सन्ड्री डेटर्स असेट, पहले दोनों लिख दो, उसके बाद अमाउंट देखेंगे। सन्ड्री डेटर्स तो हमारा इधर आ जाएगा, और दूसरा क्या बचा हमारा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस।
क्लियर है? चलिए पोस्टिंग करते हैं। अमाउंट क्या था याद रखो, यहाँ पे देखो अमाउंट क्या है हमारे पास, ट्वेंटी फोर थाउजेंड आउटस्टैंडिंग है, ninety four five hundred, twenty four ninety four five hundred, ninety four five hundred, ninety four five hundred and twenty four thousand. Clear है? I think clear होगा। अब लास्ट एंट्री हमारी क्लोजिंग स्टॉक इसी टाइम पे कर दो, नहीं तो पहले सम के जैसा दिमाग से निकल जाता है। क्लोजिंग स्टॉक कितना दिया था अगर मैं बात करूं, क्लोजिंग स्टॉक कितना डॉलर था, ये ऐसा आप लिख के दिखा देना एग्जाम में, seven five double zero multiply कौन से रेट पे जाएगा, क्लोजिंग। क्लोजिंग का रेट अगर मैं बात करूँ कितना दे के रखा है, थर्टी, तो चलिए मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आएगा, two twenty five, two twenty five. और इसका सेकेंड इफेक्ट कहाँ पे जाएगा, ये आएगा इधर क्लोजिंग स्टॉक कितना, टू ट्वेंटी फाइव आएगा। क्लियर है? I think clear concept होगा। अब मुझे लगता है हर एक बच्चा यहाँ पे टैली कर ले जाएगा, टैली करके जो भी आंसर आएगा, देखो टैली का काम वीडियो लेंथ बढ़ा के कोई बेनिफिट नहीं, इसलिए मैं टैली का काम आपको दे रहा हूँ और कुछ आंसर मेंशन कर दे रहा हूँ जिसके बेस पे आप क्या करना इसको चेक कर सकते हो। क्या क्या आंसर मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, एक तो नेट प्रॉफिट बता दे रहा हूँ कि नेट प्रॉफिट कितना आएगा, टैली करने तो आना चाहिए। नेट प्रॉफिट का आंसर आपको बता दे रहा हूँ मैं, नेट प्रॉफिट आपका कितना आ रहा है, टू एटी एट का नेट प्रॉफिट, मैच कर लेना आप लोग, टू एटी एट का नेट प्रॉफिट आ रहा है। और सम कितने पे टैली होगा वो मैं बता देता हूँ, सम जो टैली करोगे आप लोग वो हो जाएगा फाइव ट्वेंटी सिक्स पे टैली हो जाएगा। तो आप लोग टैली करके देख लेना, इतनी पे टैली होना चाहिए। टैली इसलिए नहीं करा के दिया ताकि वीडियो की लेंथ थोड़ी शॉर्ट हो जाए और आपका टाइम थोड़ा बच जाए, क्योंकि कल ही आप लोग के पेपर होने वाले हैं, तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से टैली का काम आप लोग को दिया। और मुझे लगता है मोस्टली अकाउंट्स के बच्चे मास्टर डिग्री में पहुंचे हैं तो टैली खुद से तो करने आता ही होगा, इसलिए मैंने टैली का हिंट दिया कि कितने पे सम टैली हो जाएगा, कितना आपका नेट प्रॉफिट होगा, तो आप लोग प्रैक्टिस कर लेना। क्लियर है? अभी भी किसी बच्चे को कोई भी कॉन्सेप्ट हो, मतलब ओपनिंग रेट, क्लोजिंग रेट या फिर, अ, एवरेज रेट या फिर कोई भी कॉन्सेप्ट में ऐसा डाउट कंफ्यूजन लग रहा है, दो सम जो मैंने प्रैक्टिस करवा के दिया है, तो ज़रूर नीचे मेंशन करना। क्लियर है कि नहीं है? चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जहाँ पे बातें करने वाले हैं इसी तरीके के और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के बारे में। तब तक के लिए thank you so much.